कहा जाता है कि अगर दिन की शुरुआत अच्छी हुई हो तो पूरा दिन अच्छा जाता है। व्यक्ति के कर्म फल ही उनके जीवन का निर्धारण करते हैं। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति को दिन की शुरुआत देवी देवता का ध्यान करने के साथ करनी चाहिए। इसके साथ ही स्नान करने के साथ साफ सुथरे कपड़े धारण करने के बाद ही अन्य काम करने चाहिए। अधिकतर लोग इन नियमों का पालन करते हैं, लेकिन इन नियमों में से सबसे जरूरी एक नियम है जिसे सुबह उठते ही सबसे पहले करना चाहिए। मान्यता है कि सुबह उठकर दोनों हाथों को जोड़ अपनी हथेली को देखते हुए एक मंत्र को बोलना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति का पूरा दिन बहुत अच्छा रहता है। इसके साथ ही जीवन के हर कष्ट से छुटकारा मिल जाता है और सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। जानते हैं सुबह उठकर किस मंत्र का करना चाहिए उच्चारण। शास्त्रों के अनुसार व्यक्ति सुबह उठते ही सबसे पहले अपनी हथेलियों को एक साथ जोड़कर दर्शन करें। इसके साथ ही इस मंत्र का उच्चारण करें। आप चाहे तो इस मंत्र को एक बार या फिर अधिक बार उच्चारण कर सकते हैं। भक्तों, ये मंत्र इस प्रकार है। कराग्रे वसते लक्ष्मी करमध्ये सरस्वती, करमूले तु गोविंदः प्रभाते कर दर्शनम। अर्थात मेरे हाथ के अग्रभाग में भगवती लक्ष्मी का निवास है, मध्य भाग में विद्यादात्री सरस्वती और मूल भाग में भगवान विष्णु का निवास है। अतः प्रभात काल में मैं इनका दर्शन करता हूं। इस श्लोक में धन की देवी लक्ष्मी, विद्या की देवी सरस्वती और अपार शक्ति के दाता, सृष्टि के पालनहार भगवान विष्णु की स्तुति की गई है, ताकि जीवन में धन, विद्या और भगवत कृपा की प्राप्ति हो सके। सुबह उठते ही बिस्तर में बैठे ही बैठे अपनी दोनों हथेलियों को जोड़कर खुली किताब की तरह कर लें। इसके बाद इस श्लोक को बोले। इस श्लोक का उच्चारण करने के बाद हथेलियों को अपने मुंह में अच्छी तरह से फेर लें। ऐसा करने से आपके शरीर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव बढ़ जाएगा। भक्तों, अगर आप भी इस तरीके से अपने दिन की शुरुआत करेंगे तो आप सभी दुखों से दूर रहेंगे और आपका पूरा दिन बहुत अच्छा जाएगा। ऐसी ही आध्यात्मिक जानकारी के लिए कमेंट बॉक्स में जय हरि विष्णु लिखकर वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।